बिहार में पंचायत चुनाव को लेकर अब इंतजार खत्म होने ही वाला है। जी हां, दरअसल आज अधिसूचना जारी होने की खबर है। इसके साथ ही राज्य में आदर्श आचार संहिता भी लागू हो जाएगा। भावी प्रत्याशी नेताओं और अधिकारियों के लिए राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा जारी निर्देशों का पालन करना जरूरी होगा। ऐसे में बुधवार को प्रत्याशियों का नामांकन पत्र दाखिल करने का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा। प्रत्याशियों को नामांकन पत्र दाखिल करने के लिए अधिकतम सात दिनों का समय मिलेगा। आयोग ने नामांकन पत्र दाखिल करने, नामांकन पत्रों की जांच करने और नाम वापसी करने के लिए प्रत्याशियों का समय निर्धारित किया है। पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने कहा है कि पहले चरण में जिन जिलों में बाढ़ नहीं है, उन जिलों को इस चुनाव में प्राथमिकता दी जाएगी। राज्य निर्वाचन आयोग ने जिलों को नामांकन पत्र को लेकर जारी दिशा निर्देश में स्पष्ट किया है कि सूचना प्रकाशन के अगले दिन से सातवें दिन तक नामांकन पत्र दाखिल किया जाएगा। यदि अंतिम दिन सार्वजनिक अवकाश हो तो उसके अगले दिन तक नामांकन पत्र दाखिल किया जाएगा। मंत्री सम्राट चौधरी ने बताया है कि एक बार अधिसूचना जारी होने के बाद चल रही नल जल योजनाओं के अलावा पंचायतों में चल रहे अन्य कार्यों के लिए धनराशि जारी करना तत्काल प्रभाव से रोक दिया जाएगा। उन्होंने स्पष्ट किया है कि त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव के लिए अधिसूचना जारी होने के बाद आदर्श आचार संहिता लागू हो जाएगी। जिला परिषद मुखिया, वार्ड सदस्य, पंचायत समिति सदस्य, सरपंच और पंच पदों के लिए करीब दो दशमलव उनसठ लाख प्रतिनिधि चुने गए हैं। इसके साथ ही राज्य निर्वाचन आयोग ने विभिन्न पदों के लिए चुनाव चिन्ह की सूची जारी कर दी है। मुखिया पद के लिए कुल छत्तीस सिंबल का चयन किया गया है। इसी तरह वार्ड सदस्यों के लिए बीस चुनाव चिन्ह का चयन किया गया है। पंचायत समिति सदस्यों के लिए दस और जिला परिषद सदस्यों के लिए बीस सिंबल जारी किए गए हैं। हालांकि आयोग ने अभी बारह चुनाव चिन्ह सुरक्षित रखे हैं। आपको बता दें कि बिहार में इस बार पंचायत चुनाव चौबीस सितंबर से शुरू होकर बारह दिसंबर तक कुल ग्यारह चरणों में संपन्न होगा।